नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखने वाले हैं यहाँ पर बीए का जो 2nd semester होता है history का, ठीक है। और यहाँ पर MCQ question देखेंगे, यहाँ पर यूनिट नंबर फर्स्ट से लेकर यूनिट नंबर फोर तक, ठीक है। दो पार्टों में डिवाइड करेंगे, इसके लिए एक आज मिलेगा एक कल मिल जाएगा, दोनों के दोनों आपको कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो जो लोग कह रहे थे जल्दी जल्दी करवाइएगा, तो दो दिन में इसे कवर करवा देते हैं, ठीक है। तो कल जो देखी थी फर्स्ट यूनिट उसको छोड़ दीजिएगा, यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट से ही देखने वाले हैं। आज हम देखेंगे पार्ट नंबर जो फर्स्ट होगा, जो अपना पार्ट नंबर फर्स्ट रहने वाला है उसमें यूनिट नंबर फर्स्ट से लेकर फोर्थ तक देखने वाले हैं, फर्स्ट से लेकर फोर्थ। और पार्ट नंबर जो सेकंड होगा, ठीक है, पार्ट नंबर जो सेकंड होगा उसमें हम देख लेंगे फोर से लेकर कितने, एट तक, ठीक है। फोर से लेकर क्या देख लेंगे, एट तक देख लेंगे, ठीक है। सारे के सारे कवर कर लेंगे दो पार्ट्स में इसके लिए। तो क्वेश्चन काफी है, सौ क्वेश्चनों के करीब में है, तो पचास पचास साठ साठ क्वेश्चन बना देंगे, ठीक है, जो कि आपको कवर देखने को हो जाएगा। तो बढ़ते हैं फटाफट और कवर भी हो जाएगा। बात करते हैं जिस किसी को पीडीएफ चाहिए, जिस किसी को चाहिए भाई पीडीएफ नोट्स, पीडीएफ नोट्स चाहिए तो कहां मिलेगा, वो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वेबसाइट का, या हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हो W W W Paper Hacker dot in, तो वहां पर भी आप आराम से देख सकते हो और वहां से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई, यूनिट नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। यूनिट नंबर फर्स्ट दो बुकें हैं, आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है बेटी। बात करते हैं फर्स्ट, देखा है मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किया। मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण कब किया, ठीक है, ये पूछ रखा है डायरेक्टली। तो पहला दे रखा है अपना ग्यारह सौ बहत्तर, ग्यारह सौ पचहत्तर, ग्यारह सौ अस्सी, ग्यारह सौ नब्बे। तो इसका आंसर क्या होगा, मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो मोहम्मद गौरी ने भारत भारत पर जो आक्रमण किया था वो कब किया था, ये पूछ रखा है। तो ये किया था आपका ग्यारह सौ पचहत्तर में। कब किया था भाई, ग्यारह सौ पचहत्तर में किया था मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण। कैसे याद करेंगे, मोहम्मद गौरी ने कहा कर रहा है भारत पर आक्रमण। अब भारत पर कोई आक्रमण करेगा तो हम क्या करेंगे भाई, हम तो पछताएंगे ना, हम तो क्या करेंगे भाई, पछताएंगे। हम पे कोई आक्रमण करेगा तो हम पछताएंगे बिल्कुल। जब हम हार जाएंगे तो यहां पर पछताएंगे मतलब पचहत्तर, पछताएंगे पचहत्तर, पछताएंगे पचहत्तर, बिल्कुल याद रहेगा आपके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। याद रखा है तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। अब तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था ये आपको बताना है। यहां पर तराइन का प्रथम युद्ध किस किस के बीच हुआ था ये भी आपसे कमेंट में पूछ सकता है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में लिख के देना फटाफट। तराइन का जो प्रथम युद्ध हुआ था वो हुआ था गौरी के बीच, और किसके बीच हुआ था, गौरी के बीच और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था, चौहान के बीच हुआ था पहला वाला, जिसमें कौन हार गया था, मोहम्मद गौरी हरा दिया था। मोहम्मद गौरी को हरा दिया था पृथ्वीराज चौहान ने। किसने, पृथ्वीराज चौहान ने हरा दिया था मोहम्मद गौरी को। तो तराइन का जो प्रथम युद्ध हुआ था वह कब हुआ था, पहला रखा है ग्यारह सौ अट्ठासी, दूसरा ग्यारह सौ नवासी, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे। राइट आंसर क्या होगा, तो तराइन का जो प्रथम हुआ था जो मोहम्मद गौरी और चौहान के बीच हुआ था, ये हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में। कब हुआ था, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं। तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ? यह लगातार दो युद्ध हुए थे, लगातार दो युद्ध हुए थे, जो यहां पर हो जाता है तुर्की आक्रमण गौरी तुर्का, तुर्की आक्रमणकारी कौन था? गौरी जो था, उसने एक तो जो तराइन का युद्ध था वो तो किया था ग्यारह सौ इक्यानवे में, इसमें कौन था? ये मोहम्मद गौरी हार गया था। उसके बाद नेक्स्ट बार इसने विशाल सेना तैयार की और फिर युद्ध किया। क्यों कब किया? एक साल के बाद ग्यारह सौ बानवे में, जिसने किसको किसको हरा दिया? गौरी ने चौहान को क्या कर दिया भाई? हरा दिया। जो द्वितीय युद्ध हुआ था तराइन का, उसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। तो ये कब हराया था? पहला हुआ था इक्यानवे में, दूसरा कब होगा? एक साल के बाद बानवे में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर का ग्यारह सौ बानवे। बिल्कुल आपको याद हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। ये सारे के सारे याद हो गए होंगे अगर आपने थ्योरी वाइज मेरी क्लास देखी होंगी तब। तो बात करते हैं मोहम्मद गौरी की मृत्यु हुई। मोहम्मद गौरी की मृत्यु कब हुई थी ये आपको यहां पर बताना है। तो पहला दे रखा है बारह सौ छह ईस्वी में, बारह सौ सात में, बारह सौ आठ में, बारह सौ नौ में। तो मोहम्मद गौरी की मृत्यु कब हुई थी फटाफट कमेंट में बताइएगा, आंसर दीजिएगा। तो मोहम्मद गौरी की जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी कब हुई थी भाई? बारह सौ छह ईस्वी में हुई थी मोहम्मद गौरी की मृत्यु, ठीक है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किया। मोहम्मद गौरी जो था उसने भारत पर आक्रमण कितनी बार किया था ये आपको यहां पर बताना है। सॉरी, तो देखा है मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किए, कितनी बार आक्रमण किए थे? बारह बार, पंद्रह बार, सत्रह बार या फिर उन्नीस बार। तो राइट आंसर क्या होगा? मोहम्मद जो गजनबी था, सॉरी गौरी कह रहा हूं, मोहम्मद गजनबी, मोहम्मद गजनबी जो था उसने भारत पर कितनी बार आक्रमण किए थे? तो इसने सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था। कितनी बार? सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां दे रखा है ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर युद्ध में कौन पराजित हुआ? जो ग्यारह सौ चौरानवे का युद्ध हुआ था, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान और जो जयचंद था वो कौन थे? एक प्रकार से कह सकते हैं बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे। कौन थे? बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे। मगर कुछ समस्या कारणवश जो जयचंद की पुत्री थी उससे कौन करता था? जो पृथ्वीराज चौहान था वो क्या करता था? मैं कह सकते हैं मोहब्बत करता था, ठीक है, और वह भी इससे मोहब्बत करती थी। उसके बाद क्या हुआ, बिना समर्थन के, बिना जयचंद के समर्थन के पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी की उसकी जयचंद की पुत्री से क्या कर ली, शादी कर ली थी, ठीक है। इसलिए जयचंद कौन हो गया था, पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ हो गया था। पृथ्वीराज चौहान ने किसको, मोहम्मद गौरी की सपोर्ट की। पृथ्वीराज चौहान ने दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज मोहम्मद गौरी के किसकी सपोर्ट की थी, चौहान को छोड़कर गौरी की तरफ सपोर्ट की थी, जिसमें कौन हरा दिया गया था, पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया गया था इसी कारणवश, ठीक है, क्योंकि अपना ही किसमें मिल गया, दुश्मन में मिल गया था यहां पर। तो यहां रखा है ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध में कौन पराजित हुआ, तो पहला जो युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, देखो ग्यारह सौ इक्यानवे में, रुको थोड़ा सा, ठीक है, रुकिएगा, पहला जो युद्ध हुआ था, अरे क्या कर रहा हूं मैं भी, है ना, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का। कौन सा हुआ था भाई? तराइन का हुआ था पहला। और ग्यारह सौ बानवे में कौन सा हो गया? वो हो गया तराइन का द्वितीय युद्ध हो गया। उसके बाद यहां देखो चौरानवे में, दो साल के बाद, जस्ट सिर्फ दो साल के बाद ग्यारह सौ चौरानवे में एक युद्ध हुआ जिसे कहते हैं चंदावर। चंदावर का युद्ध हुआ। इसमें किसके बीच हुआ? इसमें तो युद्ध हुआ था जयचंद, किसने? चौहान। सपोर्ट किया था किसने? जयचंद ने। और युद्ध हुआ था किसके बीच? गौरी के, ठीक है। उसके बाद फिर युद्ध हुआ चौहान, जयचंद ने सपोर्ट इनका नहीं किया, किसका सपोर्ट किया? गौरी का सपोर्ट किया था, लिखते नहीं इसके लिए, ठीक है, डायरेक्ट देते हैं चौहान गौरी, चौहान गौरी, मगर सपोर्ट किसने किया था? जयचंद ने इसका किया था। उसके बाद गौरी का सपोर्ट किया था जब इसकी पुत्री का विवाह, मतलब इसे भगा कर ले गया था कौन? पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। तो इस प्रकार से यहां पर हो जाता है। उसके बाद युद्ध होता है कौन? मुझे पता है जो टर्की आक्रमणकारी है, तुर्की आक्रमणकारी है, ये कौन है? एक प्रकार से धोखेबाज, ठीक है। ये कौन था? धोखेबाज था। जयचंद ने इसकी सपोर्ट की, मगर दो साल के बाद फिर आक्रमण किस पे कर दिया? जयचंद पर आक्रमण के दिया। कौन सा है? चंदावर के युद्ध में। चंदावर का युद्ध किस किस के बीच हुआ? जयचंद, ठीक है, जयचंद और गौरी के बीच। देखो यहां पर हो क्या रहा है, सपोर्ट किया इसने जयचंद ने, मगर आक्रमण फिर किसने कर दिया? गौरी ने फिर आक्रमण कर दिया किसके बीच ऊपर? भाई जयचंद के ऊपर। और जयचंद को क्या कर दिया? परास्त कर दिया। वही दे रखा है कि ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर युद्ध में कौन पराजित हुआ था? तो वह हुआ था जयचंद। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर गा हो जाएगा, ठीक है। इतना आपको आया होगा तो बिल्कुल आप निकाल सकते हो। ग्यारह सौ इक्यानवे याद है, बानवे याद है, तो दो साल के बाद कौन सा हो गया था? चंदावर का हो गया था, जिसमें जयचंद को हरा दिया गया था, ठीक है। तो आराम से याद हो जाएगा आपके लिए सारे के सारे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है कि अरब आक्रमण के समय सिंध पर शासक आ, किसका शासन था? जो अरब का अरबी आक्रमण हुआ था, पहला अरबी आक्रमण हुआ था उस समय दे रखा है सिंध पर शासन किसका था? तो पहला अरबी आक्रमण कौन था? मोहम्मद बिन आ, पहला अरबी आक्रमण रुकिएगा अभी, मोहम्मद गजनवी है ना, बिल्कुल। तो यहां पर बताना है कौन सा होगा। यहां देखा है अरबी आक्रमण के समय सिंध पर किसका शासक था? मोहम्मद बिन कासिम का, जयपाल का, दाहिर का, या फिर आनंदपाल का? राइट आंसर क्या होगा?
देखो जब सिंध का, यह मैंने ट्रिक बताई थी इससे पहले मैंने आपको इस वाले में, सिंध एक क्या थी? नदी, और नदी बहुत तेजी चलती है, हर हर करते हुए चलती है, तो यहां पर हर देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? हर देखने को मिलेगा, तो दाहिर आराम से लगा देना, ठीक है, ये तो हो गई ट्रिक। मगर जब अरबी आक्रमण हुआ था उस समय सिंध का जो शासक था वो भी दाहिर ही था, ठीक है। ट्रिक से भी याद कर लो, चाहे आप थ्योरी वाइज याद कर लो, बात एक ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहां रखा है कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? कुतुबुद्दीन ऐबक था, उसके मरने के बाद उत्तराधिकारी कौन बना था ये आपको बताना है। इल्तुतमिश, आराम शाह, आला जो है तुम्हारा अली मर्दाना खां, या फिर इनमें से कोई नहीं, तो बताना है कौन सा होगा। कुतुबुद्दीन ऐबक जो गुलाम वंश का प्रथम शासक हो जाता है, जो कौन था? गुलाम वंश का प्रथम शासक हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक। अंतिम कौन हो जाता है? अंतिम हो जाता है कैकूबाद। कौन हो जाता है भाई? कैकूबाद हो जाता है। क्वेश्चन ये भी बन सकते हैं। तो यहां देखा है कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना था? तो वह बना था आराम शाह। कौन बना था भाई? आराम शाह बना था। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी, इल्तुतमिश की उत्तराधिकारी परंपरा में सर्वाधिक उल्लेखनीय नाम कौन सा है, ये आपको बताना है। सबसे उल्लेखनीय नाम किसका है बताइएगा। पहला दे रखा है कि रुकनुद्दीन फिरोज शाह, रजिया, अलाउद्दीन मसूद शाह, फिर नसरुद्दीन महमूद। राइट आंसर क्या होगा? नसरुद्दीन महमूद। ये कौन है? आंसर दीजिएगा फटाफट भी, कौन सा होगा राइट। तो इल्तुतमिश के उत्तराधिकारी परंपरा में सर्वाधिक उल्लेखनीय नाम कौन सा हो जाता है? तो वह हो जाता है रजिया सुल्तान। कौन सा जाता है? रजिया सुल्तान। जो कौन थी? इल्तुतमिश की पुत्री हो जाती है। कौन? रजिया सुल्तान। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। दास वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? दास वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया या फिर बलबन। राइट आंसर का होगा? दास वंश का वास्तविक संस्थापक कौन हो जाता है? दास वंश भी कभी कभी दे देगा और कभी कभी या आपको दे सकता है गुलाम वंश। तो गुलाम वंश का वास्तविक या फिर प्रथम संस्थापक कौन था? तो वह हो जाता है Qutubuddin Aibak. Right answer option number का हो जाएगा। कंफ्यूज नहीं होना है, दास वंश और गुलाम वंश एक ही होता है, ठीक है। और लास्ट कौन सा हो जाता है? लास्ट हो जाता है कैकूबाद। कैकूबाद अंतिम शासक। आगे बढ़ते हैं, क्या हो रहा है भाई, चल आगे बढ़ जा, है ना, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखा है अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा आपको बताना है। बारह सौ चौरानवे में, बारह सौ पचानवे में, बारह सौ छियानवे में, बारह सौ तेरह सौ बीस में। राइट आंसर क्या होगा?
अलाउद्दीन खिलजी जो था वो दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा? अब कोई खिलने खिल गया बिल्कुल भाई, अलाउद्दीन खिलजी था बहुत ही खुशी मिजाज, ठीक है, दिल्ली पे गद्दी वैसे ही बैठा, वो क्या हुआ भाई, खिल गया बिल्कुल, है ना, दिल खिल गया उसका। और दिल खिल गया क्या गया, नाचने लगे है ना, बिल्कुल। तो नाचना, नाचना राइट आंसर। नौ और छह को पढ़ेंगे तो नाचना, है ना, नाचना बिल्कुल। तो यहां पर अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली की गद्दी पर कब बैठा था? बारह सौ छियानवे में बैठा था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा हो जाएगा। याद हो गया ना, नाचना, दिल खिल गया और वो नाच उठा ना, दिल कैसा, नाच उठा, नाच मतलब नाच, यहां देखने को मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया? अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया? बारह सौ अट्ठानबे, तेरह सौ एक में या बारह सत्तानवे में, तेरह सौ तीन में। राइट आंसर क्या होगा? अलाउद्दीन ने गुजरात पर आक्रमण कब किया? खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी मत लगाना, कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। खिलजी वंश का प्रथम शासक हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी। अंतिम कौन था? कौन था? खुसरो शाह। कौन था? खुसरो शाह। अगर अंतिम पूछ ले तो खुसरो शाह, प्रथम पूछ ले तो जलालुद्दीन खिलजी। तो देखा अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात पर आक्रमण कब किया? तो गुजरात पर आक्रमण कब किया था? वह किया था बारह सौ सत्तानवे में। बारह सौ सत्तानवे में कैसे याद करेंगे? रात, रात मतलब रात, ठीक है, नाइट की बात कर रहा हूं, रात। और रात में लोग क्या करते हैं भाई? चोरी वगैरह करते हैं, लोगों को सताते हैं। रात में लोग क्या करते हैं? लोगों को चोरी करते हैं, लोग घर में और उन्हें सताते हैं। सताने मतलब सत्तानवे, ठीक है, सतानवे मतलब सताना, सतानवे सताना, सतानवे सताना, बिल्कुल याद रहेगा ना, बिल्कुल। तो बारह सौ सत्तानवे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां रुकिएगा थोड़ा सा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, याद रखा है अलाउद्दीन का चित्तौड़ पर आक्रमण कब हुआ? जो अलाउद्दीन था उसने चित्तौड़ पर आक्रमण कब किया था, आपको बताना है। पहला दे रखा है तेरह सौ एक, तेरह सौ दो, तेरह सौ तीन, तेरह सौ चार। इसकी ट्रिक मैंने बताई थी आपके लिए। अलाउद्दीन ने चित्तौड़, एक देखो चित प्लस यहां तौड़, है ना, इस प्रकार से बनेगा। तो यहां पर ता से तीन निकाल दो, यहां पर ता से तीन निकाल दो, तीन तीन कहां दिख रहा है? लास्ट ऑप्शन नंबर गा में तीन तीन दो जगह है, बाकी कहीं नहीं है, है ना। तो तेरह सौ तीन में, में अलाउद्दीन ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। बिल्कुल आराम से निकाल दिया, याद हो गया। आगे बढ़ते हैं, इसी प्रकार से निकालना है एग्जाम में ट्रिक के अनुसार। आगे देखा है मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण कब किया? तेरह सौ पांच, तेरह सौ सात, तेरह सौ ग्यारह, तेरह सौ तेरह। देव, देवगिरी पर आक्रमण कब किया बताइएगा फटाफट। मलिक काफूर ने देव, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा? रुकिएगा थोड़ा सा, बताइएगा भी राइट आंसर क्या होगा? निकाल दिया होगा ना अब तक, बिल्कुल। तो बात करते हैं मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण किया। देव, आपने मूवी देखी है अक्षय कुमार और सुनील शेट्टी वाली है ना, देव, देव, और एक होती है हीरोइन, ठीक है, आ, सुनील शेट्टी प्यार करता है, वो भी करती है, मगर लास्ट में क्या होता है, अक्षय कुमार से उसकी मैरिज हो जाती है ना भाई। तो देव है ना, तुम मुझे मत सताओ, तुम मुझे मत सताओ, सा से सताओ, क्या बन जाएगा 1307, बिल्कुल याद रहेगा ना, बिल्कुल याद हो जाएगा। देव, देव यहां पर चौबा देखने को मिलेगा, तो देव आप कहां जाना, फिल्म पर जाना डायरेक्ट, और आराम से याद लगा दोगे कि 1307 में किया था, ठीक है। तो मलिक काफूर ने देवगिरी पर आक्रमण कब किया था? 1307 ईस्वी में किया था। सारे के सारे इसी प्रकार से याद करते हुए चलोगे तो याद हो जाएंगे सारे के सारे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन बने बचेंगे, वही आपको याद करना है सिर्फ, तो वो आप पीडीएफ लेके, पीडीएफ लेके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और आराम से पढ़ सकते हो। फिर मलिक काफूर ने मदुरा पर, आ, मदुरा पर आक्रमण कब किया? अब मलिक काफूर किस पे कर रहा है? मदुरा पर आक्रमण। ये भी मैंने ट्रिक आपको बताई थी, तो बताना है आपको 1308, 1311, 1314, 1315, राइट आंसर क्या होगा? तो मलिक काफूर ने मदुरा, मदुरा को कर देना मदिरा। अब मदिरा जब पीते हैं तो कैसे होते हैं भाई? गहरी नींद में सोते हैं, और गहरी मतलब 11, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा खा, 1311 इसमें मलिक काफूर ने मदुरा पर आक्रमण किया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट दे रखा है अपना कि अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? अलाउद्दीन खिलजी एक खिलजी वंश का प्रसिद्ध शासक इसे कह सकते हैं। कैसा? प्रसिद्ध। अगर खिलजी वंश का प्रसिद्ध शासक पूछ ले तो कौन सा होगा? तो अपना रहने वाला है अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। ये थ्योरी वाइज आपको सब पढ़ा रखा है। बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? पंद्रह सौ तेरह, तेरह सौ पंद्रह, तेरह सौ सोलह, तेरह सौ बीस, तेरह सौ पच्चीस। राइट आंसर क्या होगा? बताएगा फटाफट, कब हुई थी अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु, कब हुई? राइट आंसर होगा 1316 में। कब हुई थी? 1316 में हुई थी। आपको याद करने को मैंने दिया था, इसकी ट्रिक बना लेना, अच्छी प्रकार से याद कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। याद रखा है खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? फटाफट बताना है। जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन खिलजी, या फिर दे रखा है नसरुद्दीन खिलजी। राइट आंसर क्या होगा? खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? तो वह हो जाता है कौन? जलालुद्दीन खिलजी। अभी बताया ना, जलालुद्दीन खिलजी हो जाता है। प्रथम शासक जलालुद्दीन खिलजी हो गया। लास्ट कौन हो गया? खुसरो शाह। देख लेना, अंतिम, अंतिम पूछ ले तो कौन हो जाएगा? खुसरो शाह हो जाएगा। कौन हो जाएगा भाई? खुसरो शाह हो जाएगा, ठीक है। दोनों के दोनों याद होने चाहिए आपके लिए। गुलाम वंश के मैंने बता ही दिए, गुलाम वंश का प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक, लास्ट हो जाता है कैकुबाद, ठीक है। वह भी क्वेश्चन बन सकते हैं। आगे दे रखा है यूनिट नंबर सेकंड स्टार्ट होगा यहां से, फटाफट कमेंट करो। मोहम्मद बिन तुगलक शासक बन, आ, कब बना? मोहम्मद बिन तुगलक जो था वो तुगलक वंश का प्रथम शासक था। तुगलक वंश का प्रथम शासक कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक।
क्वेश्चन रखा है, मोहम्मद बिन तुगलक शासक कब बना? 1312, 1323, 1325, 1309। राइट आंसर क्या होगा बताइएगा। मोहम्मद बिन तुगलक शासक कब बना? तो वह बना था 1325 में, 1325 में। बच्ची हो क्या, है ना? यहां देखो, मोहम्मद बिन तुगलक, बिन क्या हुआ, तुम्हारे बिन कह देना, आ, हीरोपंती, बिल्कुल तुम्हारे बिन, मैंने बिन से निकाल दिया, तुम्हारे बिन, तुम्हारे बिन मैं जी नहीं सकता। और तुम यहां घूम रही हो ना, बच्ची हो क्या भाई? इस पे कहां से मोहम्मद बिन तुगलक शासक कब बना? बच्ची हो क्या, बच्ची मतलब 25, ठीक है, बिल्कुल याद रहेगा 1325 याद रहने वाला है। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद बिन तुगलक के सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस धातु में किया, यह आपको बताना है। हर चीज को ट्रिक के अनुसार याद करेंगे जो कि हमें याद हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट रखा है मोहम्मद बिन तुगलक के सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस धातु में किया। अब मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक जो मुद्रा थी उसका प्रचलन किस धातु में किया था, ये आपको बताना है। पहला रखा है कांसा, सोना, चांदी या फिर पीतल। तो इसका जो राइट आंसर होगा फिर निकालेंगे किससे, मोहम्मद बिन, ठीक है, बिन। अब बिन में रह नहीं सकता, बिन में रह नहीं सकता किसके भाई, जो दारू पीने वाला है वो बिना पी, बिना पी रह नहीं सकता, है ना। जो कोल्ड जो ड्रिंक करने वाला है वो बिना पी नहीं रह सकता, है ना। पी मतलब पी और बिन मतलब किसके, कह सकते हो ना, बिल्कुल दारू के या मदिरा के, बिना पिए नहीं रह सकता। तो बिल्कुल याद रहेगा कि मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किस धातु में किया था, पीतल मुद्रा में किया था। और जो लोगों को ट्रिक नहीं चाहिए, बिल्कुल सिंपल पढ़ना है, तो उसको मैं शाम को पूरी की पूरी वीडियो बना दूंगा। दो वीडियो प्रोवाइड आपको हो रही है, एक हो रही है सिंपल वाली तो सब पढ़ सकते हैं, एक हो रही है ट्रिक वाली, ट्रिक वाले पे ट्रिक लिख दूंगा और बिना ट्रिक वाले पे बिना ट्रिक लिखी हुई होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। याद रखा है तुगलक वंश का संस्थापक था, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था आपको बताना है, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद तुगलक या बलबन। तो तुगलक वंश का संस्थापक कौन था, मोहम्मद बिन तुगलक। बता रखा है ना, प्रथम शासक कौन था, मोहम्मद बिन तुगलक। और लास्ट हो जाता है वो कौन आता है, नसरुद्दीन महमूद शाह, ठीक है, दोनों याद रखना है आपके लिए। आगे बढ़ते हैं। यहां रखा है दीवान ए अमीर कोही विभाग की स्थापना किसने की? दीवान ए अमीर कोही, दीवान ए अमीर कोही विभाग की स्थापना किसने की? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी। बताइएगा दीवान ए अमीर कोही।
अमीर आप बनना चाहते हो? आप कहोगे बिल्कुल भाई, बनना चाहते हो मतलब बिन, बन बिन, बिल्कुल भाई अमीर को ही भाई हर कोई बनना चाहता है, तो बन बिन यही मिलेगा मोहम्मद बिन तुगलक में, ठीक है। तो बिल्कुल याद रहेगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, इब्न बतूता किसके दरबार में आया? पहला दे रखा है अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, कृष्णदेव राय, बलबन। तो इब्न बतूता किसके दरबार में आया था? तो यहां पर भी आपको बन देखने को मिलेगा, क्या बनेगा? बन देखने को मिलेगा। और यहां भी, भी कहां दे रखा है? मोहम्मद बिन तुगलक में भी आपको बन देखने को मिलेगा, ठीक है। आराम से लगा सकते हो, ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट दे रखा है अपना कि लोधी वंश की स्थापना कब हुई? तो लोधी वंश का प्रथम शासक कौन था? वह था बहलोल लोधी। कौन था? बहलोल लोधी हो जाता है प्रथम। और वही बात करें अंतिम कौन था, तो वह हो जाता है इब्राहिम लोधी। सीरीज कौन सी थी? गुलाम खिलजी तुगलक सैयद लोधी। तो बात करते हैं लोधी वंश की स्थापना कब हुई। पहले दे रखा है चौदह सौ तैंतीस, चौदह सौ इक्यावन, चौदह सौ बासठ, चौदह सौ इक्यासी। राइट आंसर क्या होगा बताइएगा। लोधी वंश की स्थापना कब हुई? इसका तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चौदह सौ इक्यावन। इसको आपको याद करना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है अपना कि लोधी वंश का प्रथम सुल्तान कौन था? अभी बताया मैंने कौन था, वह हो जाता है बहलोल लोधी। और लास्ट कौन हो जाता है? इब्राहिम लोधी। ये लास्ट वाला है, ठीक है, ये फर्स्ट और ये लास्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है सिकंदर लोधी का वास्तविक नाम क्या था? सिकंदर लोधी जो है उसका वास्तविक नाम क्या था? जूना खां, उलूग खां, ईशा खां या फिर निजाम खां। क्वेश्चन बनेगा लोधी वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? तो वह हो जाता है सिकंदर लोधी। प्रसिद्ध जिसने लोधी वंश का विस्तार किया था वह कौन था? सिकंदर लोधी। तो सिकंदर लोधी का वास्तविक नाम क्या था? तो वह हो जाता है उलूग खां। कैसा? उलूग। यहां देखो बहुत ही सिकंदर है और वहां क्या है? बिल्कुल उल्लू है, है ना। उल्लू क्या बन गया भाई? सिकंदर बन गया। याद हो गया ना? बिल्कुल, उल्लू बना सिकंदर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखा है लोधी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था। लोधी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? इब्राहिम लोधी, सिकंदर लोधी, दौलत खां लोधी या फिर बहलोल लोधी। तो अभी मैंने बताया था सर्वश्रेष्ठ या फिर प्रसिद्ध शासक कौन था, तो वह हो जाता है सिकंदर लोधी, जो एक उल्लू था, मतलब उल्लू खां था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है कि आगरा नगर किसने बसाया था? जो आगरा नगर है वह किसने बसाया था? फिरोज तुगलक, अकबर, सिकंदर लोधी, बहलोल लोधी। तो आगरा नगर किसने बसाया था?
बताइएगा, आगरा नगर की स्थापना कब हुई थी ये भी पूछ सकता है। तो वह हुई थी 1504 में। कब हुई थी भाई? 1504 में हुई थी आगरा नगर की स्थापना। और यह स्थापना की थी सिकंदर लोदी ने। किसने की थी भाई? सिकंदर लोदी, खतरों के खिलाड़ी, है ना। तो आगरा, खतरों के खिलाड़ी, आग, आग में क्या होते हैं? अक्षय कुमार जो है खतरों के खिलाड़ी है, उस सिकंदर भी कहते हैं उसे, ठीक है। तो इस प्रकार से सिकंदर लोदी आग, आग, आगरा नगर की स्थापना की थी, बसाया था। और कब बसाया था? 1504 में। डेट भी आपको याद होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है लोदी वंश का अंत किसने किया? बाबर, तैमूर, नादिर शाह या फिर हुमायूं। लोदी वंश का अंत किसने किया था? आपको पता है सबसे पहले गुलाम वंश आया था, उसके बाद खिलजी आया था, उसके बाद तुगलक आया था, उसके बाद सैयद आया था, उसके बाद लोदी आया था। सब में वंश वंश लगे हुए हैं, ठीक है। लोदी आया था। अब लोदी वंश का अंत करके एक साम्राज्य की स्थापना हुई थी, वह हुई थी गुलाम वंश। किसकी? गुलाम वंश की, जो किसने की थी? इब्राहिम लोदी को मारकर किसने की थी भाई? बाबर ने, बाबर ने की थी। तो यहां देखा है लोदी वंश का अंत किसने किया था? इब्राहिम लोदी को मारकर किसने किया था? बाबर ने किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में। पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में। और 1526 से लेकर 1530 तक किसका शासन रहा था? बाबर का शासन रहा था, ठीक है। तो इस प्रकार से राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का हो जाएगा बाबर। लोदी वंश का अंत किसने किया था? इब्राहिम लोदी को मारकर बाबर ने किया था। अब यहां पर लिख रखे हैं तो सबके अंतिम और प्रथम देख लेते हैं। गुलाम वंश का प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक, लास्ट हो जाता है कैकूबाद। खिलजी वंश का प्रथम शासक हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी, लास्ट हो जाता है अपना खुसरो शाह, नसरुद्दीन खुसरो शाह। और जो तुगलक, तुगलक वंश है उसका प्रथम शासक हो जाता है गयासुद्दीन तुगलक, लास्ट हो जाता है नसरुद्दीन महमूद शाह। सैयद वंश का प्रथम शासक हो जाता है खिज्र खां, लास्ट हो जाता है आराम शाह, आलम शाह, ठीक है। और बात करते हैं लोदी वंश का प्रथम शासक हो जाता है बहलोल लोदी, लास्ट हो जाता है इब्राहिम लोदी। तो सारे के सारे आपको याद होना चाहिए। और इब्राहिम लोदी को मारकर किसका वंश की स्थापना हुई? वो हुई गुलाम वंश की स्थापना, ठीक है, जो किसने की? बाबर ने की थी। बढ़ते हैं, तो लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? अंत किसने किया? बाबर ने किया था पानीपत के प्रथम युद्ध 1526 में। आगे बढ़ते हैं, यहां रखा है इब्राहिम लोदी के मृत्यु कब हुई? इब्राहिम लोदी की मृत्यु कब हुई थी? मैंने आपको बताया है पानीपत के कौन से? पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने लोदी को मार दिया। तो मृत्यु कब हुई? 1526। राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा गा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखा है बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में कौन सी रणनीति अपनाई थी? बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में कौन सी रणनीति अपनाई थी? जो कौन अपनाते थे?
वो हम आगे देखने वाले हैं, ठीक। तो बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में कौन सी रणनीति अपनाई थी? पहली हो जाती है सहनुमा, तुलुगमा, फिर बाजनुमा और तुर्कनुमा। राइट आंसर क्या होगी? बाबर ने कौन सी अपनाई थी? वह अपनाई थी तुलुगमा। कैसे याद करें? लोधी, क्योंकि इससे पहले वंश कौन सा था? लोधी। बाबर ने अपनाई किससे होगी? लोधी वंश से। किससे? लोधी वंश से। और लोधी मतलब कोई चीज लादने की बात हो रही है, ऊपर मतलब तोलने की बात हो रही है, तो यहां पर तुलुगमा बिल्कुल याद रहेगा ना। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। यहां देखा है फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु किस वर्ष हुई? फिरोज शाह तुगलक जो था उसकी मृत्यु किस वर्ष हुई थी आपको बताना है। पहला दे रखा है तेरह सौ अठासी में, फिर तेरह सौ चौरासी में, तेरह सौ नब्बे में, तेरह सौ इक्यानवे में। फिरोज शाह तुगलक एक वस्तु में लेके आया, उसे फेर फेरा तो फिर मुझे वही वस्तु मिली, फिर फेरा, फिर मुझे वही वस्तु मिली, फिर मैंने फेरा, फिर मुझे वही वस्तु मिली। इसका मतलब मैंने एक वस्तु लेके आया, फिर दूसरी वस्तु लेके आया, मतलब फेर के लेके आया हूं, तो बिल्कुल सेम होंगी, एक जैसी बिल्कुल होंगी। फिरोज शाह में फेरने की बात होगी, इस प्रकार ट्रिक बना लेना कि फेरने की बात हो रही है, एक वस्तु में फेरूंगा ये पेन तो ऐसा ही पेन लेके आऊंगा दूसरा, तो एक जैसे दो कहाँ दे रखे हैं, यही दे रखे हैं तेरह सौ अठासी में, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। बिल्कुल बन गया ना, याद हो गया। आगे बढ़ते हैं। यहां दे रखा है धार्मिक कर जो केवल मुसलमानों से वसूला जाता था, जजिया, जकात और दे रखा है तुम्हारा खस्म नहीं खम्स, या फिर दे रखा है खराज। राइट आंसर क्या होगा? धार्मिक कर जो केवल मुसलमानों द्वारा वसूला जाता था वह कौन है? जजिया तो होगा नहीं क्योंकि ब्राह्मणों पर लगाया था, हिंदू पर लगाया गया था, तो ये तो होगा नहीं, तो कौन सा हो जाएगा? जकात हो जाएगा। कौन सा? जकात हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा रहने वाला है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन दे रखा है, वह दे रखा है किस शासक ने ब्राह्मणों से भी जजिया कर वसूला था? तो क्वेश्चन बनेगा कि ब्राह्मणों से जजिया कर किसने वसूला था? तो पहला हो जाता है फिरोज शाह तुगलक, बलबन, गयासुद्दीन तुगलक और अलाउद्दीन खिलजी। राइट आंसर क्या होगा? किस शासक ने ब्राह्मणों से भी जजिया कर वसूला था? तो ब्राह्मण भाई अपना क्या करते हैं भाई, तुम्हारी शादी करवाते हैं, फेरा करवाते हैं। फेरा मतलब फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, याद रहेगा कि ब्राह्मण क्या करवाते हैं भाई, फेरे करवाते हैं, है ना, ब्याह करवाते हैं। तो फिरोज शाह तुगलक बिल्कुल याद रहने वाला है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन दे रखा है मोहम्मद बिन तुगलक, बिन होगा यहां पर, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से स्थानांतरित करके ले गया था। कहां ले गया था ये आपको बताना है। मोहम्मद बिन तुगलक पहला दे रखा है आगरा, दौलताबाद, कलकत्ता या फिर ग्वालियर। कहां ले गया था मोहम्मद बिन तुगलक?
मोहम्मद जो बिन तुगलक है, आप दौलत बिना रह सकते हो क्या? आप दौलत बिन रह सकते हो? यहां बिन छुपा हुआ है तो किससे मैच कर सकते हैं? आगरा बिन, दौलत बिन, कलकत्ता बिन, ग्वालियर बिन? बिल्कुल नहीं। कहां से करेंगे? हम दौलत बिन नहीं रह सकते। तो राइट आंसर क्या होगा? दिल्ली से दौलताबाद बनाई होगी किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी। बिल्कुल याद हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्या हो रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब यहां से यूनिट नंबर हमारी कौन सी स्टार्ट होगी? थर्ड यूनिट स्टार्ट हो जाती है। तो फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के बाद धारण की? बाबर जो था उसने गाजी की उपाधि, बाबर गाजी, गागर भाई क्या करती है? बाजती है ना, तो बाजी को गाजी कर देना, ठीक है, गाजी को बाजी। तो बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के बाद धारण की? पानीपत, खानवा, चंदेरी, घाघरा। राइट आंसर क्या होगा भाई? बाबर ने गाजी, बताना इसका आंसर फटाफट। राइट आंसर क्या होगा? तो बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के बाद धारण की थी? देखो चंदेरी का युद्ध तो बाबर ने लड़ा ही नहीं था, चंदेरी का युद्ध बाबर ने लड़ा था। तीन ही पढ़े हैं मैंने तो, है ना, चलो कोई बात नहीं, इसे छोड़ो। तो देखो पानीपत की बात करते हैं तो इसमें तो उसने आ, पहला अपनी आ, ये इसमें तो उपाधि उसे मिली नहीं थी, ठीक है, क्योंकि पानीपत में पहली बार तो ये घुसा था भारत में। उसकी बात करते हैं खानवा और घाघरा, दो ही बच जाते हैं, ठीक है। तो घाघरा उनतीस सौ पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था और तीस में इसका लास्ट था काल, तो इससे पहले का जो हो जाएगा बीच वाला वही लगा देना खानवा, ठीक है। आप बीच वाला ढूंढिएगा, जब कभी पूछे बाबर ने गाजी की उपाधि किस युद्ध के बाद की थी, तो बीच वाला युद्ध देख लेना। तीन युद्ध आप याद करना है बाबर के। एक हो जाता है पानीपत का, जिसमें गुलाम वंश की स्थापना की थी पंद्रह सौ छब्बीस में, और एक हुआ था फिर एक वर्ष के बाद, फिर हुआ था दो वर्ष के बाद, मतलब उनतीस में, ठीक है। पंद्रह सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ छब्बीस, सत्ताईस और एक उनतीस। ये हुआ था घाघरा, ये हुआ था खानवा, ये हुआ था पानी प्रथम, ठीक है। तो आप बीच वाला देख लीजिएगा पंद्रह सौ सत्ताईस में, तो उपाधि किसमें मिली होगी? बाबर ने गाजी की जो उपाधि प्राप्त की थी वह की थी पंद्रह सौ सत्ताईस खानवा के युद्ध में, ठीक है। जो किस किस के बीच हुआ था? बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ था, जो कहाँ का था? मेवाड़ का राजा था राणा सांगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है निम्नलिखित में से कौन बाबर की मृत्यु, बाबर का पुत्र नहीं है, सॉरी बाबर का पुत्र कौन नहीं है, ये आपको बताना है। हुमायूं, अकबर, कामरान, अस्करी। तो बाबर का पुत्र कौन सा नहीं है? तो ट्रिक में ट्रिक है इसकी हमारी, हम्म, बाबा हुक्का कसके पिए, क्या है? बाबा हुक्का कसके पिए, ठीक है, ट्रिक है ये इसकी, मैंने कहीं से देखी थी। बाबा हुक्का कसके पिए, तो बाबा से हो जाएगा बाबर, हु से हो जाएगा हुमायूं, का से हो गया कामरान, कसके अस्करी मतलब कसकरी, ठीक है, तो इस प्रकार से अस्करी हो गया। तो ये तीनों के तीनों तो बाबर के पुत्र थे, मगर अकबर जो है बाबर का पुत्र नहीं था। यह एक पूछा दे रखा है कि कौन बाबर का पुत्र नहीं था, तो वह हो जाएगा अकबर। बाबा हुक्का कसके पिए, ठीक है, बाबा से बाबर, हु से हुमायूं, का से कामरान और आ से अस्करी, कसकरी, ठीक है, तो इस प्रकार से याद हो जाएंगे सारे के सारे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, युद्ध की तुलुगमा पद्धति को बाबर ने सीखा। देखो यहां पर आ गया तुलुगमा पद्धति को बाबर ने कहां से सीखा था? ईरानियों से, उज्बेकों से, मंगोलों से, चीनियों से। राइट आंसर क्या होगा? मैंने आपको बताया था बाबर ने सीखा था लोधी वंश से। किससे? लोधी वंश से ये तुलगमा पद्धति सीखी थी। और लोधी वंश में आए थे कौन? उज्बेगो। कौन आए थे? उज्बेग आए थे। कौन आए थे? उज्बेग। ये मैंने आपको थ्योरी में पढ़ा रखा है कि बाबर के समय कौन आए थे? उज्बेक आए थे, जब इन्होंने गुलाम वंश की स्थापना की थी। तो यहां पर जो राइट आंसर होगा तुलुगमा पद्धति का बाबर ने सीखा कहां से? उज्बेकों से। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है बाबर ने अपनी आत्मकथा, ध्यान से देखो बाबरनामा देखा है जुतुक ए बाबरी, या कह सकते हैं बाबरनामा किस भाषा में लिखी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने आपको ट्रिक बताई थी इसकी कि यह है गागर, गागर जाती है टूट, टूट, और ता से टूट बनेगा, ता से बनेगी तुर्की। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा, तुर्की में। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा किस भाषा में लिखी है? तो वह लिखी है तुर्की भाषा में, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट दे रखा है अपना कि बाबर ने बंदूकों का प्रयोग सीखा था। तो आपको पता है बाबर बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? बाबर ने ही किया था। बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? बाबर ने ही किया था। बाबर ने बंदूकों का प्रयोग सीखा था ईरानियों से, अफगानियों से, तुर्कियों से या फिर ये सभी से। बाबर ने बंदूकों का प्रयोग सीखा था किससे? किससे भाई? ईरानियों से। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा का। किससे? ईरानियों से सीखा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अखियों से गोली मारे मतलब रानी क्या करेंगी? आंखियों से गोली मारेंगी, ठीक है। इस प्रकार से याद आपको हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। बाबर ने भारत से, बाबर ने भारत से वापस जाते समय भार, आ, भीरा में नियुक्त किया। अच्छा, बाबर जब भारत से वापस गया था तो एक भीरा है जो कहां पड़ता है? यूपी में, ठीक है। यूपी में एक भीरा जगह पड़ती है, उसमें नियुक्त किया था। किसके लिए? अली बेग को, हिंदू बेग को, मोहम्मद अलीगंज को, या फिर हो जाता है खुशाब अंगर खां को, ठीक है, अंगर खान को। राइट आंसर क्या होगा?
बाबर ने भारत में, भारत से वापस जाते समय भीरा में नियुक्त किया था। किसके लिए? ये किया था हिंदू बेग को। किसको? हिंदू बेग को। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है अपना कि कंधार के विजित करने के पश्चात बाबर ने यहां सूबेदार नियुक्त किया। जो कंधार है उसको विजित करने के बाद, विजय प्राप्त करने के बाद बाबर ने यहां का सूबेदार किसे नियुक्त किया था, यह आपको बताना है। अली बेग को या सुखाब अंगर खान को, मोहम्मद अली गंज को, उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा? कंधार का किसे बनाया था यह आपसे यहां पर पूछ रखा है, ठीक है, बताइएगा फटाफट कौन था। वही तो कर रहा हूं, यहां पे दे नहीं रखा है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो कंधार के विजित करने के पश्चात बाबर ने यहां का सूबेदार किसे बनाया था? इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अब कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है, सर्च करो, कमेंट बॉक्स में लिखो, ठीक है, तभी आपको याद होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है कि हुमायूं ने चुनारगढ़ के किले को विजित किया। चुनारगढ़ का किला किसने विजित किया था? तो वह किया था हुमायूं ने। किसने? हुमायूं ने। अब कब किया था आपको बताना है, 1530, 1535, 1537, 1538, बताओ क्या होगा। हम्म, हम्म, सही है। हुमायूं ने चुनारगढ़ के किले को विजित किया था। कब किया था? ये किया था 1538 में। कब किया था? 1538 में, ठीक है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर घा। इसको आपको याद करना है, ट्रिक नहीं है इसकी। बात करते हैं हुमायूं और शेर खां के बीच कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? हुमायूं और शेर खां के बीच कन्नौज का युद्ध कब हुआ था यह आपको बताना है, ठीक है। शेर खां वही है शेर शाह, ठीक है। हुमायूं और शेर खां के बीच कन्नौज का युद्ध कब हुआ था? यह हुआ था 1538, 1539, 1540, 1545। राइट आंसर क्या होगा? हुमा, हुमायूं को निकालो, मां, मां कहती है कन्नाश, है ना, कहती है ना कन्नाश। भाई ट्रिक बनाओ भाई इसकी क्या बनेगी? 40, हाँ बन गई भी, बन गई। हुमायूं माँ, माँ कहती है अपने बच्चे से, क्या कहती है? कन्नास कहती है ना, कभी कभी कह लेती है, गा लेती है, कोई बात नहीं। कन्नास शेर बन रहा है, है ना, मां कहती है बच्चे से कि कन्ना शेर बनना है, शेर खां, ठीक है, शेर बनना है, चला जा यहां से, क्या चला जा यहां से, मतलब 40, बिल्कुल याद रहेगा ना 1540। देखो ट्रिक थोड़ी बहुत अटपटी है, मगर मेरा मानना है क्योंकि लंबी लंबी ट्रिक बनाने के लिए इसी प्रकार छोटी छोटी ट्रिक बनाएंगे जो कि आपको याद हो जाए, ठीक है। तो माँ कहती है कन्ना चला जाए यहां से, चला मतलब 40, शेर बन रहा है मेरे सामने, हैं बिल्कुल, तो यहां पर बिल्कुल याद रहेगा 1540। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट अपना दे रखा है, वो कह रहा है कि खानवा के युद्ध में बाबर ने पराजित किया। जो खानवा का युद्ध हुआ था उसमें बाबर ने पराजित किया किसे? इब्राहिम लोदी को, सिकंदर लोदी को, हेमू को या फिर राणा सांगा को। राइट आंसर क्या होगा? खानवा के युद्ध में बाबर ने पराजित किया, खानवा का युद्ध। अच्छा मैंने आपको बता रखा है खानवा का युद्ध तीन युद्ध हुए थे बाबर के, एक हुआ था पानीपत का 1526 में, एक हुआ था 1527 में एक वर्ष के बाद, फिर हुआ था दो वर्ष के बाद 1529 में। पहला हुआ था पानी का युद्ध, फर्स्ट वाला पानीपत का, दूसरा युद्ध हुआ था खानवा का, तीसरा हुआ था किसका हुआ था भाई? घाघरा का, ठीक है। पहला तो हुआ था 26 में, किसको हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। और जो थर्ड वाला हुआ था वो इब्राहिम लोदी के भाई महमूद लोदी के बीच हुआ था, ठीक है, बाबर और महमूद लोदी के बीच। और यही बात करते हैं जो बीच वाला हो जाता है खानवा, ये हुआ था मेवाड़ के राजा राणा सांगा और बाबर के बीच। तो यहां पर राइट आंसर क्या होता है? खानवा का युद्ध में बाबर ने पराजित किया था किसको? राणा सांगा, जो कहां का राजा था? मेवाड़ का राजा हो जाता है। कहां का? मेवाड़ का राजा हो जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर घा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है शेर शाह का जीवनीकार था, जो शेर शाह की जीवनी है वो किसने लिखी है? डायरेक्टली पूछ रखा है, अब्बास खान ने, प्रो कानूनगो ने, या फिर फिरदौसी ने, या मकबूल खान ने। राइट आंसर क्या होगा भाई? अच्छा क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा भाई। शेर शाह का जीवनीकार था कौन था? वह हो जाता है अब्बास खान। कौन हो जाता है भाई? अब्बास खान हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। कैसे याद करेंगे? शेर, अब शेर कोई तुम्हारे सामने आ जाएगा तो किसको आवाज मारोगे भाई? अब्बा, अब्बा ही निकलेगा, कुछ नहीं निकलेगा, ठीक है। जब शेर तुम्हारे सामने आ जाएगा तो किसको आवाज मारोगे भाई? अब्बा को आवाज मारोगे, पिताजी को आवाज मारोगे, बस, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का अब्बास खान। याद हो गया ना? बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। यहां दे रखा है अपना कि किस युद्ध में शेर शाह ने हुमायूं को परास्त करके सूरी वंश की स्थापना की थी। देखो यहां पर दो युद्ध हुए थे, शेर शाह सूरी और हुमायूं के बीच, दोनों के दोनों आपको याद होने चाहिए। हुमायूं और सूरी, आ, कहां गया शेर शाह, शेरशाह, इनके बीच दो युद्ध हुए थे, एक हुआ था उनतालीस में और एक हुआ था चालीस में, पंद्रह सौ उनतालीस में, पंद्रह सौ चालीस में। ठीक है भाई। जो चौसा का युद्ध हुआ था, हम्म, जो चौसा का युद्ध हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में, ठीक है। और जो चालीस में हुआ था वो हुआ था चंदौरी का युद्ध, सॉरी कन्नौज, यार चंदौरी कह रहा हूं, कन्नौज, ठीक है। कौन सा? कन्नौज का युद्ध, जिसमें फर्स्ट वाले में तो कौन जीत गया था? शेरशाह जीत गया था। सेकंड वाले में कौन जीता था? शेरशाह ही जीता था। दोनों युद्धों में कौन जीता था? शेरशाह ही जीता था। दोनों युद्धों में कौन हारा था? हुमायूं हारा था। जब चालीस में कन्नौज का युद्ध हुआ था तो ये कहां भाग गया था? अफगान भाग गया था, ठीक है। तो इस प्रकार से कह सकते हैं किस युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को परास्त करके सूर्यवंश की स्थापना की थी, तो वो सेकंड वाला हो जाता है बिलग्राम या फिर कन्नौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस, क्योंकि पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज का युद्ध हुआ था, लास्ट वाला, पहले चौसा का हुआ था मगर भागा नहीं था, सेकंड वाले में भाग गया था, तभी सूर्यवंश की स्थापना हो गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रखा है अपना, शेरशाह सूरी के शासनकाल में भूमि कर की दर थी। शेरशाह सूरी के शासनकाल में भूमि कर की दर कितनी थी? एक बटा तीन भाग, एक बटा तीन, दो भाग, एक बटा तीन भाग, एक बटा चार भाग, एक बटा पांच भाग। राइट आंसर क्या था? जो शेरशाह सूरी है उसके शासनकाल में भूमि की जो दर थी वो कितनी थी? शेर जानते हो, शेर के दांत कैसे होते हैं? तेज, तेजवा नुकीले। तो शेर के दांत मान लो तेज और ता से बन जाएगा तीन, तो एक बटा तीन भाग बिल्कुल आपको याद रहेगा, ठीक है। शेर के आ, आ, जो दांत वगैरह होते हैं वो कैसे होते हैं? तेज, ता से तीन और ता से तेज, ठीक है, बिल्कुल याद रहेगा, एक बटा तीन भाग। आगे बढ़ते हैं, यहां रखा है सुलहकुल नीति थी। जो सुलहकुल नीति है वह थी शाहजहां की, अकबर की, नूरजहां की, जहांगीर की। राइट आंसर क्या होगा? सुलहकुल नीति थी, बताइएगा किसकी थी? सुलहकुल नीति थी। हाँ ठीक है, आंसर आ गया। सुलहकुल जो नीति थी वो किसकी थी? अब दो व्यक्ति लड़ रहे हैं, आप कहोगे भाई ऐसा कर लो, एक बार है ना? एक बार क्या कर लो भाई, सुलह कर लो, है ना? एक बार सुलह कर लो, एक बार, सिर्फ एक बार सुलह कर लो, दूसरी बार मेरी मत सुनना तुम, ठीक है? एक बार सुलह कर लो, निपटा लो काम को, दूसरी बार अगर नहीं मानता तो पीट देना, है ना? तो एक बार मतलब अकबर, ठीक है? तो सुलहकुल नीति थी किसकी? अकबर की थी, मतलब एक बार सुलह कर लो भाई, है ना? एक बार बस, बस एक बार, अकबर, एक बार, एक बार, ठीक है, बिल्कुल याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, सुलहकुल नीति किसकी थी? अकबर की थी। आगे बढ़ते हैं, हर चीज को ट्रिक के अनुसार याद करते हुए चलेंगे, कुछ क्वेश्चन है वही आपको याद करने पड़ेंगे। आगे बढ़ते हैं, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो बताए हैं तीनों की तीनों याद कर लेना, छब्बीस, छप्पन, इकसठ। एक हुआ था छब्बीस में, पंद्रह और छब्बीस, एक हुआ था छप्पन में और एक हुआ था इकसठ में, ये भी पंद्रह, ये सत्रह, पंद्रह और छब्बीस, पंद्रह छप्पन, पंद्रह सौ इकसठ, तीन युद्ध हुए थे। पहला हुआ था बाबर और हेमू, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें मुगल साम्राज्य की स्थापना हुई थी। दूसरा हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में, किसके? अकबर और हेमू के बीच। और लास्ट हुआ था किसके? अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच, ठीक है। तीनों की तीनों आपको याद होने चाहिए। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो पंद्रह छब्बीस में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें लोदी वंश की स्थापना, सॉरी, जिसमें लोदी वंश का अंत हुआ था और मुगल वंश की नींव पड़ी थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट दे रखा है यहां पर कि अकबर का जन्म कब हुआ था। चौथी यूनिट हमारी स्टार्ट हो चुकी है, लास्ट यूनिट है, उसके बाद हम चार यूनिट नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। तो अकबर का जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ इकतालीस में, पंद्रह सैंतालीस में, पंद्रह सौ बयालीस में, पंद्रह सौ बीस में। राइट आंसर क्या होगा? अकबर का जन्म हुआ था, अकबर का जन्म हुआ था वो हुआ था पंद्रह सौ बयालीस में। कहां पर? अमरकोट में। कहां हुआ था भाई? अमरकोट में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। पंद्रह सौ बयालीस में इनका जन्म हुआ था अमरकोट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और साम्राज्य इन्होंने संभाला था चौदह वर्ष की उम्र में, आप लगा सकते हो हिसाब। नेक्स्ट दे रखा है अकबर का वित्त मंत्री कौन था? जो अकबर है उसका वित्त मंत्री कौन था? टोडरमल, बीरबल, बैरम खां या फिर उल, आ, अबू, आ, अबुल फजल। राइट आंसर क्या होगा? अकबर का वित्त मंत्री, पैसा ही पैसा है ना, बिल्कुल। अब पैसा है, पैसा कहां रखोगे भाई? पैसा रखोगे सेफ जगह, है ना। बीरबल की खिचड़ी में रखोगे क्या? खराब हो जाएगा फिर तो, है ना। बैरम, किसी से बैर है उसके घर पे रखोगे क्या? बिल्कुल नहीं भाई। अबुल, अब बोल तेरे घर पे रख दूं क्या? ऐसा भी नहीं करोगे। टोडरमल, तो यहां देखो, यहां छुपा हुआ है डरम, क्या? डरम। टोडरमल में क्या है? डरम। कहां रखोगे भाई पैसा के लिए? डरम में रखेंगे। कहां? डरम में, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। तो अकबर का वित्त मंत्री कौन था? टोडरमल था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा, जिंदगी में नहीं भूलने वाले। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां रखा है अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया? अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया था? पहला हो जाता है पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में, पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में, पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में। राइट आंसर क्या होगा? अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया था बताइएगा भाई। समाप्त कर दिया, हटा दिया। क्या कर दिया? हटा दिया। अब एक ट्रिक देखो, यहां पर पढ़ेंगे बिल्कुल निकल आएगी। एक साठ, एक साठ बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। तिरसठ, तिरसठ बिल्कुल नहीं देखने को मिला भाई। चौसठ कुछ देखने को मिला? बिल्कुल नहीं, आवाज नहीं आई भाई। बासठ मुझे कुछ लगा भाई, वहां से हट, वहां से हट, इसका मतलब हटाने की बात कर रहा है, समाप्त करने की बात कर रहा है। वहां से हट तो क्या हो जाएगा? पंद्रह सौ बासठ मिल गया ना, बिल्कुल। तो अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया था? पंद्रह सौ बासठ में। और आपको पता है, ठीक है, पंद्रह सौ सोलह सौ पांच में इनकी डेथ हो गई थी, सोलह सौ पांच तक इन्होंने कार्यभार संभाला था अकबर ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, बयालीस से लेकर नेक्स्ट रखा है अकबर की मृत्यु कब हुई थी? सोलह सौ तीन, सोलह सौ चार, सोलह सौ एक, सोलह सौ पांच। अभी मैंने आपको बताया था बयालीस में तो इनका जन्म हुआ था, पंद्रह सौ बयालीस मृत्यु हुई थी सोलह सौ पांच में। ये अकबर की बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनते हैं बार बार। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर घा, पंद्रह सोलह सौ पांच ईस्वी में इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अकबर ने दास प्रथा का अंत कब किया था? जो दास प्रथा चलाई थी, सबसे पहले दास कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था। किसका? मोहम्मद गौरी का, ठीक है। इसने गुलाम वंश की स्थापना की थी। तो अकबर ने दास प्रथा का अंत कब किया था यह आपको बताना है। पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ तिरसठ, पंद्रह सौ चौसठ, पंद्रह सौ पैंसठ। देखो, जब उनने जरिया जजिया कर को समाप्त किया तभी उन्होंने दास वंश की अंत किया था। सारे के सारे एक ही दिन कर दिए थे, ठीक है। तो ये एक ही सन में किए थे, तो बिल्कुल आराम से कह सकते हो यहां से भी वहां से हटा देंगे, वहां से हट दास वंश तो भी वहां से हट, है ना, दास वंश तो भी वहां से हट, तो पंद्रह सौ बासठ बिल्कुल याद रहेगा। अकबर ने दास वंश समाप्त कर दिया और जजिया कर भी समाप्त कर दिया, दोनों कहां से कर दिए? वहां से हट, पंद्रह सौ बासठ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट दे रखा है अपना कि जहांगीर ने शासन की, जहांगीर ने शासन की बागडोर किस वर्ष में संभाली थी? एक बात आएगा, मैंने आपको ट्रिक बताई थी, कौन सी?
भाज सब, ये किसकी है? मुगल वंश की। सबसे पहले बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब और बहादुर शाह ज़फ़र। तो ये देखा है जहांगीर के शासन की बागडोर किस वर्ष में संभाली? तो जहांगीर किसके बाद आएगा भाई? अकबर के बाद आएगा। और अकबर का शासनकाल कब था, कब से कब तक था? 1542 में पैदा हुए थे और 1605 में इनकी डेथ हो गई थी। तो 1605 से कौन संभालेंगे? जहांगीर संभालेंगे। तो 1605 कहां दे रखा है? ऑप्शन नंबर गा में। आंसर आ गया बिल्कुल बिल्कुल। अगर आपको ये ट्रिक याद है और अकबर का शासनकाल पता है तो आराम से निकाल सकते हो। 1505 से कौन संभालेंगे? अब जहांगीर संभालेंगे उसके बेटे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट रखा है जहांगीर का मकबरा कहां स्थित है? दिल्ली में, आगरा में, पेशावर में, लाहौर में। जहांगीर का मकबरा कहां पर है? अब मकबरा कहां बना दिया जहांगीर का? जहां गिरे, जहां गिरे भाई क्या गिरेगा? लाश। जहां गिरी लाश वहीं बना दिया मकबरा, लाहौर में। कहां पर? लाहौर में। तो जहांगीर का जो मकबरा हो जाता है वो कहां पर है? लाहौर में स्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन बहुत कंफ्यूज करता है ये वाला, और एग्जाम में बार बार आता है। नेक्स्ट देखा है जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? जहांगीर की मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह सोलह सौ पच्चीस में, सोलह छब्बीस में, सोलह सत्ताईस में, सोलह सौ अट्ठाईस में। राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। जहांगीर की मृत्यु क्या हुई थी? सत्ताईस लग रहा है इसका, हाँ, ठीक है भाई। इसका राइट आंसर होगा 1627 में होगा। कब? 1627 में जहांगीर की मृत्यु हुई थी। ठीक है, इसको याद कर लेना खुद, इसकी ट्रिक नहीं बता पाऊंगा मैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन और रह गए, इनको कवर कर लेते हैं फटाफट। क्वेश्चन दे रखा है जहांगीर के शासनकाल में मुगलों व मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी? मुगलों और मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी आपको बताना है। जहांगीर के शासनकाल में, आराम से याद कराऊंगा। मां से मुगल, मां से मेवाड़ और मां से हो जाएगा मुंह, हो जाएगा ना भाई। मां से मुगल, मां से मेवाड़, मां से ही हो गया मुंह। अब देखेंगे यहां पर 11, 15, 16, 14, मुंह से कोई ऐसा कुछ समझ में आया? गहरा, क्या मुंह गहरा होता है? बिल्कुल नहीं यार, आराम से देख सकते हो ना। सोलह, सोलह नहीं मिला कुछ ऐसा। चौदह, चौदह नहीं मिला। पंद्रह, पन, पानी की कुछ ऐसा लग रहा है कि पानी के मुंह से क्या कर, पीते हैं? भी पानी पीते हैं। पन, पंद्रह, दरा में दरिया कर देते हैं, ठीक है, पानी का दरिया, पन दरिया, ठीक है, पंद्रह को पन दरिया मतलब पानी का दरिया, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रहेगा, मुंह से ही तो पीते हैं पानी, बिल्कुल, तो ये बिल्कुल याद रहेगा कि 1615 ईस्वी, ठीक है। तो देखो जब कभी इस प्रकार से ट्रिक बनाते हैं तो आराम से एग्जाम में याद आ जाती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट रखा है तुम्हारा, थोड़ा छोटा करते हैं।
ओ ओ राड़ी कट रही तो है। आगे देखिएगा, जहांगीर के शासनकाल में ही उसके चारों पुत्रों में गद्दी प्राप्त करने के लिए भीषण संघर्ष हुआ। अब शाहजहां के कितने पुत्र थे? चार पुत्र थे। शाहजहां कितने थे? चार पुत्र थे। कौन कौन थे वो ट्रिक मैंने बता रखी है आपके लिए। ट्रिक कौन सी थी? शाहजहां के चार पुत्र, भीषण युद्ध हुआ था उनके बीच। आ, पहला था, एक तो हो जाता है औरंगजेब, अभी ट्रिक बता रहा हूं तुम्हें। एक शिकोहा, दारा शिकोहा, और सूजा, और कौन था एक? औरंगजेब हो गया, दारा शिकोह हो गया, सूजा हो गया, और एक और था, एक कौन हो जाता है? रुकिएगा थोड़ा सा रुकिएगा, ठीक है, अभी देख रहा हूं। एक हो जाता है मुराद। कौन था? मुराद। याद नहीं आ रहा है, अगर ऑप्शन में होता बिल्कुल कर देता, ठीक है। देखो औरंगजेब हो गया, दारा शिकोह, सूजा और मुराद हो गया, ठीक है। सीको, मुराद और सूजा, ट्रिक होती है इसकी, सीको, मुराद, मुराद मांगना सीखो, और सूजा वगैरह चलाते हैं, सूजा, सूजा चलाना सीखो, सीखो मुराद और सूजा, सीखो मुराद मांगना और सूजा चलाना, ठीक है। तो ये यहां पर होती है सीखो मुराद और सूजा, ठीक है। तो सारा जहां के शासन, शाहजहां के शासनकाल में उसके चार पुत्र थे, औरंगजेब, दारा शिकोह, सूजा और मुराद। गद्दी पर प्राप्त करने के लिए भीषण संघर्ष हुआ था। कब हुआ था ये आपको बताना है। सोलह सौ पैंसठ में, सोलह सौ छप्पन में, सोलह सौ अट्ठावन में, सोलह सौ पचहत्तर में। क्वेश्चन बन सकता है कि औरंगजेब, दारा शिकोह, सूजा, मुरादा, कि शाहजहां का बेटा कौन नहीं है इनमें से, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए। आंसर दो फटाफट, क्या होगा इसका आंसर? ठीक है भाई।
इसका तो राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा सोलह सौ सत्तावन में, क्योंकि अट्ठावन में तो किसने, औरंगज़ेब ने कार्यभार संभाला था। ये तो मुझे याद था, मुझे याद नहीं, याद नहीं रहा था, ठीक है, इसलिए देखा था मैंने, कोई बात नहीं। बात करते हैं शाहजहां के शासनकाल में उसके चारों पुत्र की गद्दी के बीच भीषण युद्ध हुआ था सोलह सौ सत्तावन में, और औरंगज़ेब ने कार्यभार कब संभाला था? सोलह सौ अट्ठावन में, ठीक है। तो राइट आंसर होगा option number, sorry option number होगा घा, ठीक है। अगर औरंगज़ेब कार्यभार संभालता तो संभालता सोलह सौ अट्ठावन, वैसे राइट आंसर ऑप्शन नंबर घा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा और यूनिट का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। देखो शाहजहां की मृत्यु कब हुई? शाहजहां की मृत्यु कब हुई? पहला दे रखा है सोलह सौ छियासठ में, सोलह सौ सड़सठ में और अठहत्तर में, सोलह सौ छियासी में, सोलह सौ नब्बे में। राइट आंसर क्या होगा? शाहजहां की मृत्यु कब हुई? शाहजहां छोड़ चले भाई, क्या चले? जहां को छोड़ चले, ठीक है, अपनी मुमताज बेगम की याद में छोड़ चले भाई, छोड़ चले, छह से छोड़ चले, छोड़ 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 चले, है ना, बिल्कुल याद हो गया ना। सोलह सौ छियासठ में किसकी मृत्यु हुई थी? शाहजहां की मृत्यु हुई थी। अब तक हमने कहां देख लिया? हमने देख लिया भाज बस, भाज सब, है ना, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, यहां तक हमने देख लिया, ठीक है। अब औरंगज़ेब और बाबर रह गया है, वो हम आगे देखेंगे। औरंगज़ेब और बहादुर शाह ज़फ़र वो आगे देखने को मिलने वाला है, यूनिट नंबर फाइव की ओर आगे बढ़ेंगे तब, ठीक है। तो फ्रेंड्स पहली वीडियो जो हमारी हो जाती है वो कवर हो जाती है यहाँ पर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर जितने लाइक करोगे और ज़्यादा ही ज़्यादा सब्सक्राइब करोगे तो वैसे ही आपको वीडियो यहाँ पर बैठ देखने को मिलने वाली है अच्छी से अच्छी, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबाकर प्रेस करना, ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन आपके घर पहुंचे। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत, जय हिंद, जय भारत।